दोस्तों रोजाना गवर्नमेंट जॉब्स की अपडेट सबसे पहले पाने के लिए यहाँ से सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा ले।
हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से आपका हमारे YouTube channel government jobs Gyan पर। दोस्तों आज है 28 जनवरी 2020। एक बार फिर से हम आपके लिए 7 बड़ी भर्तियों की अपडेट लेके आए हैं। ऑल इंडिया की वैकेंसीज है। 8वीं, 10वीं, 12वीं डिग्री, डिप्लोमा और भी अन्य योग्यताओं से आप अप्लाई कर सकते हो। 10,000 से ज़्यादा नंबर ऑफ vacancies है जिनके लिए आपसे आवेदन पत्र मंगाए जा रहे हैं। मेल और फीमेल बोथ कैंडिडेट इन फॉर्म को भर सकते हैं। कुछ भर्तियां इनमें बिना एग्जाम की भी है। जहां दोस्तों स्वास्थ्य विभाग, शिक्षा विभाग, वन विभाग और खाद्य विभाग के अंतर्गत ये भर्ती निकली है। और भी विभाग है जिनके अंतर्गत यहाँ पर भर्ती निकली है। इस वीडियो में हम आपको पूरी जानकारी देंगे कि कैसे आप इन भर्तियों की नोटिफिकेशन की PDF download कर सकते हो, कैसे अप्लाई कर सकते हो और कब से कब तक आप अप्लाई कर सकते हो। स्टेप बाय स्टेप पूरी जानकारी हिंदी में देखने के लिए बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में अंत तक। इस वीडियो को पूरा देखने पर ही आपके सभी सवाल और डाउट क्लियर होंगे। तो चलिए दोस्तों, बिना कोई वक्त गंवाए शुरू करते हैं आज की 7 बड़ी भर्तियों की पूरी जानकारी। जी हाँ दोस्तों, जो फर्स्ट नंबर पर जॉब निकली है वो निकली है नॉर्थन कोलफील्ड्स लिमिटेड में। NCL के अंतर्गत यहाँ पर बड़ी भर्ती निकली है। पैरामेडिकल स्टाफ की यहाँ पर वैकेंसीज निकली है। Staff nurse, pharmacist, technician, junior technician और Physiotherapist की यहाँ पर vacancies है। वेरियस नंबर ऑफ vacancies है। सैलरी 29,460 से 31,852 है। 12वीं पास और डिप्लोमा धारक अप्लाई कर सकते हैं। आयु सीमा 18 से 30 वर्ष है। अन्य जो OBC EWS के लिए 500 रुपये आवेदन शुल्क है। SC ST PWBD ESM और डिपार्टमेंटल कैंडिडेट को कोई भी शुल्क जमा नहीं करना होगा। शुल्क आप डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड और इंटरनेट बैंकिंग से ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हो। सिलेक्शन होगा रिटन टेस्ट के आधार पर। ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। ऑल इंडिया से आप अप्लाई ऑनलाइन कर सकते हो। nclcil.in ये इसका ऑफिशियल पोर्टल है जिससे आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो, जो कि स्टार्ट होंगे 15 फरवरी 2020 से। जी हाँ दोस्तों, इसके ऑफिशियल पोर्टल पर अप्लाई ऑनलाइन करने का लिंक 15 फरवरी 2020 को ही एक्टिवेट किया जाएगा। आप तभी से आवेदन कर सकते हो। लास्ट डेट अप्लाई ऑनलाइन करने की 10 मार्च 2020 है। रिटर्न टेस्ट की डेट 29 मार्च 2020 है। बात अगर नोटिफिकेशन की की जाए तो इसकी हिंदी और इंग्लिश बोथ लैंग्वेज में नोटिफिकेशन जारी कर दी गई है। जी हाँ दोस्तों, रोजगार अधिसूचना यानी कि एम्प्लॉयमेंट नोटिफिकेशन पैरामेडिकल स्टाफ के लिए यहाँ पर जारी कर दी गई है। आप यहाँ से पोस्ट वाइज और साथ साथ कैटेगरी वाइज वैकेंसीज की जानकारी चेक कर सकते हो और साथ साथ मिनिमम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या रहने वाला है वो भी आप चेक कर सकते हो। जैसे कि स्टाफ नर्स ट्रेनी, इसके लिए देख सकते हो 10+2 पास और एक ग्रेड नर्सिंग डिप्लोमा इसमें मांगा गया है। इसके लिए vacancies की अगर बात की जाए तो आप यहाँ से टोटल वैकेंसी चेक कर सकते हो। 14 नंबर ऑफ vacancies इसके लिए निकली है। इसी तरह फार्मेसिस्ट ट्रेनी के लिए चेक कर सकते हो, +2 साइंस के साथ में और डिप्लोमा फार्मेसी में इसके लिए 6 नंबर ऑफ vacancies है। Technician पैथोलॉजिकल के लिए देख सकते हो डिप्लोमा पैथोलॉजी में होना चाहिए, इसके लिए 10 vacancies है। जी हाँ दोस्तों, रेडियोग्राफर टेक्नीशियन के लिए भी देख सकते हो डिप्लोमा रेडियोग्राफी में होना चाहिए। साथ यहाँ पर नंबर ऑफ vacancies है। Physiotherapist के लिए डिप्लोमा फिजियोथेरेपी में होना चाहिए, इसके लिए एक वैकेंसी है। Technician डाइटिशियन के लिए भी यहाँ पर डिप्लोमा डाइटीज में होना चाहिए, इसके लिए एक पद है। Jr Technician ECG के लिए यहाँ पर हायर सेकेंडरी यानी कि +2 इंटरमीडिएट पास होना चाहिए और 2 साल का एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट इसमें ECG technician का होना चाहिए हॉस्पिटल में। 7 नंबर ऑफ vacancies है। Jr Technician ECG के लिए देख सकते हो, EEG के लिए देख सकते हो, हायर सेकेंडरी यानी कि +2 पास होना चाहिए, इसके लिए एक पद है। Technician डेंटल के लिए जो ट्रेनी है इसके लिए 2 पद है, इसके लिए भी +2 अप्लाई कर सकते हैं। ऑडियोमेट्री टेक्नीशियन के लिए भी +2 पास अप्लाई कर सकते हो, डिप्लोमा मांगा गया है। 3 नंबर ऑफ vacancies है। जी हाँ दोस्तों, उसके बाद जैसे आप इस PDF को स्क्रॉल डाउन करोगे तो यहाँ पर आपको और भी जानकारी दी गई है, आप यहाँ से चेक कर सकते हो। स्टेप बाय स्टेप आपको यहाँ पर सैलरी से रिलेटेड जानकारी दी गई है और जो बाकी की यहाँ पर कंडीशंस है, जैसे कि आयु में छूट यहाँ पर आप चेक कर सकते हो। आयु 18 से 30 वर्ष है और साथ साथ अनरिजर्व या EWS के लिए कोई भी छूट नहीं दी गई है। SC ST के लिए 5 साल की छूट है आयु में। OBC NCL इसके लिए 3 साल की छूट है। PWD UR के लिए 10 साल की छूट है और NCL के लिए 13 साल की छूट है। PWBD के लिए SC ST है जो उनके लिए 15 साल की छूट है। ESM के लिए भी आप यहाँ पर चेक कर सकते हो, आयु में अलग अलग कैटेगरी के लिए छूट दी गई है। जैसे आप इस PDF को स्क्रॉल डाउन करोगे तो सिलेक्शन से रिलेटेड यहाँ पर आपको जानकारी दी गई है। यहाँ पर आप चेक कर सकते हो जो एग्जाम होगा उसके लिए मैक्सिमम मार्क्स 100 होंगे। ऑल पैरामेडिकल पोस्ट के लिए यहाँ पर आप चेक कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, 50 मार्क्स यहाँ पर रहेंगे UR या EWS category के लिए मिनिमम कट ऑफ मार्क्स जो यहाँ पर लगेगा। SC ST ESM OBC NCL PWBD के लिए यहाँ पर 40 यहाँ पर कट ऑफ मार्क्स रहेगा। और जैसे आप स्क्रॉल डाउन करोगे तो ऑनलाइन करने के लिए यहाँ पर आपको सभी इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं जिनकी मदद से आप सिंपली इस भर्ती के लिए अप्लाई ऑनलाइन कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, इस पोर्टल से आप यहीं से डायरेक्टली अप्लाई ऑनलाइन कर सकते हो। यहाँ पर स्टेप दिए गए, रजिस्ट्रेशन, फीस पेमेंट, अप्लाई, उसके बाद सबमिशन कंप्लीट करना होगा। इसी तरह से आप ये पूरी PDF read कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, अप्लाई करने से पहले आपको ये PDF पूरा पढ़ना अनिवार्य है, तभी आपके सभी सवाल और डाउट क्लियर होंगे। हिंदी और इंग्लिश बोथ लैंग्वेज में इसकी ये PDF यहाँ पर जारी कर दी गई है। उसके बाद दोस्तों जो सेकंड नंबर पर जॉब निकली है वो निकली है स्टाफ सिलेक्शन बोर्ड में, कर्मचारी चयन बोर्ड के अंतर्गत ये भर्ती निकली है। टीचिंग सेक्टर, जी हाँ दोस्तों, शिक्षा विभाग के अंतर्गत ये सेकंड नंबर की भर्ती है। जो फर्स्ट नंबर की भर्ती थी वो मेडिकल सेक्टर के अंतर्गत थी, उसमें मेडिकल की पोस्ट थी। इसके अंतर्गत यहाँ पर शिक्षा विभाग के अंतर्गत ये भर्ती है। Post graduate teacher PGT, assistant teacher high school या train graduate teacher TGT, assistant teacher या प्राइमरी या फिर अपर प्राइमरी स्कूल के लिए यहाँ पर vacancies निकली है। 323 नंबर ऑफ vacancies है। सैलरी की बात की जाए तो पोस्ट ग्रेजुएट टीचर PGT के लिए 47,000 से 1,51,100 सैलरी है, जबकि Assistant Teacher High School या Trained Graduate Teacher TGT के लिए 47,600 से 1,42,400 है। Assistant Teacher Primary या अपर प्राइमरी स्कूल के लिए 35,400 से 1,12,400 सैलरी प्रोवाइड की जाएगी। बात अगर योग्यता की की जाए तो 12वीं pass, graduate, post graduate, BEd, BA Ed, BSc Ed, D Ed apply कर सकते हैं। 30 वर्ष मैक्सिमम आयु सीमा है। 1000 रुपये आवेदन शुल्क है। कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन के आधार पर चयन किया जाएगा। ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। Dadra and Nagar Haveli job location है। ऑल इंडिया से आवेदन कर सकते हो। daman.nic.in इसका ऑफिशियल पोर्टल है जिससे आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। लास्ट डेट अप्लाई ऑनलाइन करने की 24 फरवरी 2020 है। जी हाँ दोस्तों, बात अगर इसकी नोटिफिकेशन की की जाए तो आप यहाँ से चेक कर सकते हो। एडवर्टाइजमेंट नंबर आप यहाँ से चेक कर सकते हो। पोस्ट वाइज यहाँ पर आपको सैलरी और क्या कैटेगरी वाइज वैकेंसीज है, क्या क्वालिफिकेशन है, यहाँ पर आप चेक कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, पोस्ट ग्रेजुएट टीचर PGT के लिए सैलरी लेवल 8 के अंतर्गत प्रोवाइड की जाएगी। 101 नंबर ऑफ वैकेंसीज है। इसमें अनरिजर्व के 36 खाली पद है, SC के 19 है, ST के 7 है, OBC के 31 है, EWS के 8 है, PH के लिए 4 पद है। इसके लिए पोस्ट ग्रेजुएट किसी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से 50% अंकों के साथ में पास होना चाहिए तो आप अप्लाई कर सकते हो। और साथ में बैचलर ऑफ एजुकेशन यानी कि BEd इसमें मांगा गया है किसी national council for teacher education recognise university institute से, और या फिर पोस्ट ग्रेजुएट 50% अंकों से और साथ में BA Ed या BSc Ed होना चाहिए तो आप अप्लाई कर सकते हो। उसके बाद जो Assistant Teacher High School या Trained Graduate Teacher TGT की पोस्ट है, इसके लिए यहाँ पर 125 नंबर ऑफ वैकेंसीज है। अनरिजर्व की 35 है, SC की 23 है, ST की 13 है, OBC के 45, EWS के लिए 9 है, PH के लिए 6 है। इसके लिए ग्रेजुएट पास होना अनिवार्य है और साथ में BEd इसमें मांगा गया है, या फिर 4 साल की डिग्री यहाँ पर BA Ed या BSc Ed की होनी चाहिए तो आप अप्लाई कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, उसके बाद जो थर्ड नंबर पर Assistant Teacher Primary या Upper Primary School elementary education के लिए है, इसके लिए अनरिजर्व के लिए 41 है। टोटल यहाँ पर 97 वैकेंसीज है। SC के लिए 14 है, ST के लिए 7 है, OBC के लिए 26 है, EWS के लिए 9 है, PH के लिए 4 है। इसके लिए 12वीं क्लास पास और साथ में 2 साल का डिप्लोमा एलिमेंट्री एजुकेशन में मांगा गया है, या फिर 12वीं क्लास पास और डिप्लोमा इसमें एलिमेंट्री एजुकेशन में 2 साल का मांगा गया है तो भी आप अप्लाई कर सकते हो। या फिर 12वीं क्लास पास के साथ साथ में 4 साल की बैचलर ऑफ एलिमेंट्री एजुकेशन यानी कि BLEd इसमें मांगा गया है, या फिर 12th पास के साथ में 2 साल का डिप्लोमा एजुकेशन में स्पेशल एजुकेशन में मांगा गया है, या फिर ग्रेजुएशन के साथ 2 साल डिप्लोमा एलिमेंट्री एजुकेशन में मांगा गया है, या फिर ग्रेजुएशन साथ में यहाँ पर बैचलर ऑफ एजुकेशन यानी कि BEd इसमें मांगा गया है। जी हाँ दोस्तों, पूरे यहाँ पर आपको eligibility क्राइटेरिया डिटेल्स में दी गई और साथ साथ यहाँ पर सब्जेक्ट वाइज वैकेंसीज भी दी गई है। PGT के लिए देख सकते हो इंग्लिश के लिए 13 है, गुजरात के लिए यहाँ पर आप देख सकते हो 5 है, हिंदी के लिए 3 है। इसी तरह आप देख सकते हो यहाँ पर जानकारी दी गई है। आप यहाँ से इंग्लिश वाइज भी सब्जेक्ट वाइज रीड कर सकते हो और साथ साथ यहाँ पर जैसे स्क्रॉल डाउन करोगे तो यहाँ पर TGT के लिए भी दी गई है। इंग्लिश में यहाँ पर 21 पद है, गुजराती के लिए 13 है, हिंदी के लिए 15 है, संस्कृत के लिए 6 है। इसी तरह जैसे स्क्रॉल डाउन करोगे तो यहाँ पर आपको प्राइमरी और अपर प्राइमरी के लिए यहाँ पर दी गई है। इसके लिए भी यहाँ पर टोटल 97 vacancies ओनली यहाँ पर इंग्लिश के लिए है, आप ये भी चेक कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, पूरी PDF यहाँ पर दी गई है जो आप सिंपली रीड कर सकते हो। साथ साथ यहाँ पर पैटर्न भी दिया गया है, एग्जाम से रिलेटेड 80 क्वेश्चन होंगे इसमें, जो कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन होगा। प्रत्येक क्वेश्चन के लिए 1 मार्क्स मार्क्स यहाँ पर दिया गया है। निगेटिव मार्किंग भी आप चेक कर सकते हो। 100 यहाँ पर मार्क्स होंगे, 80 कंप्यूटर बेस्ड क्वेश्चंस के 80 यहाँ पर 20 यहाँ पर डोमिसाइल के लिए है। और साथ साथ जैसे स्क्रॉल डाउन करोगे तो सिलेबस भी आप डिटेल में इसका ऑफिशियल पोर्टल से रीड कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों जो थर्ड नंबर पर जॉब निकली है वो निकली है फॉरेस्ट डिपार्टमेंट में। यहाँ दोस्तों वन विभाग के अंतर्गत है। Forest Guard की यहाँ पर भर्ती है। Forest Guard और Forest Guard साथ में ड्राइविंग लाइसेंस की भर्ती है। 320 नंबर ऑफ vacancies है। सैलरी 18,200 से 57,900 लेवल 5 के अंतर्गत प्रोवाइड की जाएगी। इस भर्ती के लिए 12वीं पास अप्लाई कर सकते हैं। 21 से 30 वर्ष आयु सीमा है। ऑल अदर कैंडिडेट्स के लिए यहाँ पर 300 रुपये आवेदन शुल्क है। SC ST के लिए 150 है, जो कि आप ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हो नेट बैंकिंग, क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड के माध्यम से। सिलेक्शन होगा रिटन एग्जामिनेशन और एंड्योरेंस टेस्ट के आधार पर। ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। तमिलनाडु जॉब लोकेशन है, ऑल इंडिया से आवेदन कर सकते हो। forest.tn.gov.in इसका ऑफिशियल गवर्नमेंट पोर्टल है, जिससे आप इस भर्ती के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। लास्ट डेट 14 फरवरी 2020 है। इसकी भी नोटिफिकेशन आप यहाँ पर चेक कर सकते हो। डेट की नोटिफिकेशन है 25 जनवरी से 14 फरवरी तक आवेदन चल रहे हैं। जो इसकी डिटेल नोटिफिकेशन है वो आप चेक कर सकते हो। Forest Guard के लिए 227 खाली पद है और जो ड्राइविंग लाइसेंस के साथ में Forest Guard की पोस्ट है उसके लिए 93 यहाँ पर वैकेंसीज निकली है। सैलरी 18,200 से 57,900 बहुत पोस्ट के लिए यहाँ पर दी गई है। कैटेगरी भी आप यहाँ से वैकेंसी चेक कर सकते हो। कैटेगरी वाइज यहाँ पर आपको पोस्ट वाइज पूरी जानकारी दी गई। जैसे स्क्रॉल डाउन करोगे तो यहाँ पर आपको यहाँ पर स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन की जानकारी भी दी गई है। जनरल नॉलेज के लिए यहाँ पर 2 घंटे का टाइम होगा, मैक्सिमम मार्क्स 150 होंगे। और साथ साथ दोस्तों यहाँ पर सिलेबस आप इसके ऑफिशियल पोर्टल से चेक कर सकते हो। और जैसे आप इस पीडीएफ को स्क्रॉल डाउन करोगे तो आपको स्टेप बाय स्टेप यहाँ पर सभी इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं और साथ साथ यहाँ पर फिजिकल स्टैंडर्ड से रिलेटेड जानकारी दी गई है। मेल के लिए हाइट 163 सेंटीमीटर है, फीमेल और यहाँ पर थर्ड जेंडर के लिए 150 यहाँ पर हाइट दी गई। इसी तरह चेस्ट है बिना फुलाए 79 यहाँ पर मेल के लिए और फुलाने के बाद 5 सेंटीमीटर का अंतर होना चाहिए। फीमेल के लिए 74 बिना फुलाए फुलाने के बाद 5 सेंटीमीटर का अंतर होना अनिवार्य है। जी हाँ दोस्तों, जैसे ही आप इस पीडीएफ को स्क्रॉल डाउन करोगे तो सभी इंस्ट्रक्शंस आपको इसी पीडीएफ में दिए गए हैं। इनकी मदद से आप सिंपली इस भर्ती के लिए भी ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर Forest Guard की भर्ती की पूरी अपडेट है। उसके बाद दोस्तों जो फोर्थ नंबर पर जॉब निकली है वो निकली है पब्लिक सर्विस कमीशन में, लोक सेवा आयोग में भर्ती निकली है। पोस्ट है Tehsildar, Block Development Officer यानी कि BDO, district controller, district employment officer, principal और भी पोस्ट है। सभी के लिए वेरियस vacancies है। Salary Tehsildar, block development officer यानी कि BDO, Principal के लिए 10,300 से 34,800 है। District controller, district employment officer और पोस्ट के लिए 15,600 से 39,100 है। ग्रेजुएट डिग्री धारक अप्लाई कर सकते हैं। 21 से 35 वर्ष आयु सीमा है। फीस जनरल कैटेगरी और अदर स्टेट के लिए 400 रुपये है। SC ST OBC के लिए 100 रुपये है, जो कि आप debit card, credit card, net banking और ई चालान से जमा करा सकते हो। सिलेक्शन होगा प्री और मेन रिटन एग्जाम और इंटरव्यू के आधार पर। ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। हिमाचल प्रदेश जॉब लोकेशन है, ऑल इंडिया से आप अप्लाई ऑनलाइन कर सकते हो।
hppsc.hp.gov.in ये इसका ऑफिशियल गवर्नमेंट पोर्टल है, जिससे आप इस भर्ती के लिए 10 फरवरी 2020 तक ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। प्री एग्जाम हेल्ड होगा 26 अप्रैल 2020 को। बात अगर इसकी नोटिफिकेशन की की जाए तो उसको भी आप यहाँ से सिंपली चेक कर सकते हो। लास्ट डेट की बात की जाए तो 10 फरवरी 2020 है। जी हाँ दोस्तों, प्री एग्जामिनेशन यहाँ पर 26 अप्रैल को हेल्ड होगा। जैसे आप इस पीडीएफ को स्क्रॉल डाउन करोगे तो यहाँ पर आपको eligibility क्राइटेरिया से रिलेटेड पूरी जानकारी दी गई और साथ साथ अप्लाइंग प्रोसीजर दिया गया है। प्री एग्जामिनेशन और मेन एग्जामिनेशन के लिए आपको कैसे अप्लाई करना है यहाँ पर पूरी जानकारी दी गई। साथ साथ centre of examination, admit card आपको कैसे डाउनलोड, कब डाउनलोड करना है, क्या eligibility क्राइटेरिया है, कैसे आप अप्लाई ऑनलाइन कर सकते हो, इंस्ट्रक्शन सभी दिए गए हैं। स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन की बात की जाए तो आप यहाँ से प्री एग्जामिनेशन और मेन एग्जामिनेशन के लिए एग्जाम पैटर्न और सिलेबस डिटेल में रीड कर सकते हो और आप सिंपली एग्जाम को क्लियर आप इसको रीड करने के बाद ही कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, पूरी यहाँ पर पीडीएफ ये भी आप चेक कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों जो 5 नंबर पर जॉब निकली है वो निकली है बैंकिंग सेक्टर में। जी हाँ दोस्तों, इंडियन बैंक के अंतर्गत स्पेशलिस्ट ऑफिसर यानी कि एसओ की भर्ती निकली है। 138 नंबर ऑफ वैकेंसीज है। सैलरी 23,700 से 51,490 है। ग्रेजुएट डिग्री धारक अप्लाई कर सकते हैं। आयु सीमा 20 से 30, 25 से 35 और 27 से 37 वर्ष है। SC ST PWD के लिए 100 रुपये शुल्क है। ऑल अदर्स के लिए 600 है, जो कि आप डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड और इंटरनेट बैंकिंग से ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हो। चयन बिना एग्जाम के होगा इंटरव्यू से। जी हाँ दोस्तों, ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। ऑल इंडिया से आप अप्लाई ऑनलाइन कर सकते हो। indianbank.in ये इसका ऑफिशियल पोर्टल है, जिससे आप इस भर्ती के लिए 10 फरवरी 2020 तक ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। एडमिट कार्ड आप डाउनलोड कर सकते हो 20 फरवरी 2020 से। ऑनलाइन टेस्ट हेल्ड होगा 8 मार्च 2020 को। नोटिफिकेशन आप इसकी भी यहाँ से सिंपली रीड कर सकते हो, डिटेल्स में जानकारी दी गई है। रिक्रूटमेंट ऑफ स्पेशलिस्ट ऑफिसर की यहाँ पर ये नोटिफिकेशन है। जहाँ दोस्तों पोस्ट वाइज यहाँ पर वैकेंसीज भी दी गई, जैसे कि असिस्टेंट मैनेजर क्रेडिट के लिए 85 वैकेंसीज है, मैनेजर क्रेडिट के लिए 15 है, मैनेजर सिक्योरिटी के लिए 15, मैनेजर फोरेक्स के लिए 10 है, मैनेजर लीगल के लिए 2 है, मैनेजर डीलर के लिए यहाँ पर 5 है, मैनेजर रिस्क मैनेजमेंट के लिए 5, सीनियर मैनेजर रिस्क मैनेजमेंट के लिए यहाँ पर 1 पद है। कैटेगरी वाइज भी आप यहाँ से चेक कर सकते हो। जैसे आप इस पीडीएफ को स्क्रॉल डाउन करोगे तो यहाँ पर आपको पे स्केल दिया गया है, आप यहाँ से चेक कर सकते हो। eligibility क्राइटेरिया, नेशनलिटी या सिटीजनशिप, यहाँ पर इंडियन सिटीजन होना अनिवार्य है। और क्वालिफिकेशन की बात की जाए तो अलग अलग पोस्ट के लिए यहाँ पर जानकारी दी गई, जैसे कि असिस्टेंट मैनेजर क्रेडिट के लिए यहाँ पर ग्रेजुएट पास होना चाहिए, अलग अलग डिसिप्लिन दी गई है। इसी तरह सभी के लिए यहाँ पर ग्रेजुएट अलग अलग डिसिप्लिन में मांगा गया है, तो आप इस भर्ती के लिए अप्लाई कर सकते हो। आयु में छूट की बात की जाए तो SC ST के लिए 5 साल की है, OBC के लिए यहाँ पर 3 साल की है, PWBD के लिए यहाँ पर 10 साल की छूट है, EX serviceman जो यहाँ पर देगा इसके लिए 5 साल की छूट है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर जैसे आप PDF को स्क्रॉल डाउन करोगे तो यहाँ पर आपको और भी जानकारी दी गई सिलेक्शन से रिलेटेड, जैसे कि यहाँ पर टेस्ट स्ट्रक्चर आपको दिया गया है। स्केल फर्स्ट और सेकंड पोस्ट के लिए आप चेक कर सकते हो। इंग्लिश नॉलेज इसके लिए 50 क्वेश्चन 50 मार्क्स है। क्वांटिटिव एप्टीट्यूड के लिए भी 50 क्वेश्चन 25 मार्क्स है। रीजनिंग के लिए 50 क्वेश्चन 50 मार्क्स है। प्रोफेशनल नॉलेज के लिए 50 क्वेश्चन 75 मार्क्स है। टोटल 200 क्वेश्चन होंगे, 200 मार्क्स है। 2 घंटे का इसके लिए टाइम है।
पोस्ट कोड 5 के लिए भी आप इस तरह देख सकते हो 200 क्वेश्चन होंगे, 200 मैक्सिमम मार्क्स है, 2 घंटे का टाइम है। और जो पोस्ट स्केल थर्ड यहाँ पर पोस्ट कोड 8 है, इसके लिए भी देख सकते हो यहाँ पर मैक्सिमम मार्क्स 100 है, इसके लिए 1 घंटे का टाइम है, 60 नंबर ऑफ क्वेश्चन है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर आपको पूरी जानकारी मिल रही है। इस पीडीएफ को आप पूरा रीड करने के बाद सिंपल इस भर्ती के लिए भी ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, बैंकिंग सेक्टर के अंतर्गत ये भर्ती है। इंडियन बैंक की नोटिफिकेशन यहाँ पर जारी कर दी गई है। उसके बाद दोस्तों जो 6 नंबर पर जॉब निकली है वो निकली है फूड डिपार्टमेंट में। खाद्य विभाग के अंतर्गत Food Safety Officer यानी कि खाद्य सुरक्षा अधिकारी की बड़ी भर्ती निकली है। वेरियस vacancies है। सैलरी 10,300 से 34,800 है, प्लस ग्रेड पे 4,200 रुपये रहेगा। डिग्री धारक अप्लाई कर सकते हैं। 18 से 37 वर्ष आयु सीमा है। जनरल कैटेगरी के लिए 600 रुपये शुल्क है। SC BC EWS के लिए 150 है। EX serviceman के लिए 100 रुपये है। PH के लिए 300 रुपये है, जो कि आप क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड या नेट बैंकिंग से ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हो। सिलेक्शन होगा रिटन एग्जाम और इंटरव्यू के आधार पे ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। पंजाब जॉब लोकेशन है, ऑल इंडिया से अप्लाई कर सकते हो। punjabssb.gov.in इसका ऑफिशियल गवर्नमेंट पोर्टल है, जिससे आप इस भर्ती के लिए 10 फरवरी 2020 तक ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। बात अगर इसकी भी नोटिफिकेशन की की जाए तो वह भी आप यहाँ से सिंपली चेक कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, नोटिफिकेशन यहाँ पर पंजाबी लैंग्वेज में दी गई है। यहाँ से आप कैटेगरी वाइज वैकेंसी भी पूरी सिंपली चेक कर सकते हो, डिटेल्स में जानकारी दी गई है। उसके बाद दोस्तों जो 7th और लास्ट नंबर पर जॉब निकली है वो निकली है broadcast engineering consultants India limited में। पोस्ट है Housekeeping Staff, गार्डनर या माली, supervisor for housekeeping, driver, data entry operator और मल्टीटास्किंग स्टाफ की वेरियस vacancies है। सैलरी Housekeeping Staff, गार्डनर या माली के लिए 15,678 है। Supervisor for housekeeping, driver, data entry operator के लिए 19,058 रुपये है। MTS के लिए 17,316 है। गार्डनर या माली पोस्ट के लिए 5वीं पास अप्लाई कर सकते हैं। Housekeeping Staff के लिए 8वीं पास अप्लाई कर सकते हैं। Driver के लिए भी 8वीं पास अप्लाई कर सकते हैं। MTS के लिए 10वीं पास अप्लाई कर सकते हैं। Data Entry Operator के लिए 12वीं पास अप्लाई कर सकते हैं। सुपरवाइजर के लिए जो Housekeeping के लिए इसके लिए डिप्लोमा धारक अप्लाई कर सकते हैं। मिनिमम 18 वर्ष आयु सीमा है। जनरल या OBC के लिए 500 रुपये शुल्क है। SC ST PH के लिए 250 है, जो कि आप डिमांड ड्राफ्ट से जमा करा सकते हो। सिलेक्शन होगा टेस्ट या इंटरव्यू के आधार पर। ऑफलाइन आवेदन कर सकते हो। न्यू दिल्ली जॉब लोकेशन है, ऑल इंडिया से आप आवेदन कर सकते हो। basil.com इसका ऑफिशियल पोर्टल है। लास्ट डेट आवेदन सेंड करने की 31 जनवरी 2020 है। जी हाँ दोस्तों, नोटिफिकेशन आप यहाँ से इसकी पूरी चेक कर सकते हो। वैकेंसी का नोटिस यहाँ पर जारी कर दिया गया है। पोस्ट वाइज यहाँ पर आपको वैकेंसीज दी गई है, साथ साथ एसेंशियल क्वालिफिकेशन आउट सैलरी आप इस टेबल से सिंपली चेक कर सकते हो। एड्रेस दिया गया है जिस पर आपको आवेदन फॉर्म भरने के बाद में सेंड करना होगा। पोर्टल दिया गया है, लास्ट डेट 31 जनवरी 2020 है। जी हाँ दोस्तों, बेसिल की भी आप ये PDF simply check कर सकते हो। तो दोस्तों ये थी आज की यानी कि 28 जनवरी 2020 की Top 7 भर्तियों की पूरी जानकारी। अगर आपको भिन्न भर्तियों के बारे में और ज़्यादा जानकारी चाहिए तो उसके लिए आपको हमारी वेबसाइट का लिंक नीचे description plus first comment box में मिल जाएगा और हमारे इस पेज पर विजिट करके आप यहीं से किसी भी भर्ती की नोटिफिकेशन की PDF simply download कर सकते हो। लिंक यहीं पर सभी भर्तियों के प्रोवाइड किए गए हैं। आवेदन करने के लिए भी यहीं पर आपको लिंक दिए गए हैं। आप किसी भी भर्ती के लिए डायरेक्टली यहीं से आवेदन कर सकते हो।
तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। साथ साथ दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे भी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस पर हम डेली गवर्नमेंट जॉब्स की ऐसी भी अपडेट अपलोड करते हैं।